Hello and welcome to Ajay Sao Online Classes, this is me Nazia Rukhsar और आप यहाँ पर देख रहे हैं वोकाबुलरी सेशन जिसके हमने तीन सेशन अलरड़ी कर चुके हैं यह हमारा फोर सेशन है और मैंने यहाँ पर काफी कुछ इंटरेस्टिंग वर्ट्स आप लोगों के लिया हुआ है सो विदाउट एनी फॉदर अदू लेट्स बिगिन आवर क्लास यहाँ पर चैनल से रुटेट सारे लिंक्स आप जैसा की देख पा रहे हैं इनमें आप विजिट करें और हमसे कनेक्ट हो जाएं जो भी अभी तक कनेक्टेड नहीं हैं सो लेट्स बिगिन सेशन और आप यहाँ पर देखिए जैसा की आप लोगों पता है अल्फबेटिकली मैं आप लोगों की क्लास ले रही हूँ यहाँ पर वोक्याबलरी में तो अल्फबेटिकली मैंने वर्ट्स लिय हुए हैं और तोड़े लेट्स स्टार्ट वर्स आप एक कॉलम नंबर सेकेंड में मैंने सारे मीनिंग गई हुए हैं और कौन से पार्ट व स्पीच को बिलॉंग करते हैं यह भी मैंने लिखा हुआ है तो इन्विटिव का मतलब होता है कोई भी ऐसी चीज जो बहुत ही अपने आप में नई हो नू है और ओर ओरिजनल हो को पर देखेंड देखेंड अपने यह नू हैं पर ओर देखेंड नू हैं तो इस जो भी चीज को खरने में जहांपे नू मैंस नू अइजिनल होता है उसको हम इन्नुवेटिव कहते हैं यहां पर लिखा भी हुआ है नूबल और नू अश्पेशली अजिस और शिज पर इन insatiable का मतलब होता है someone who is very much you can say impossible to satisfy a person like a person who is never satisfied जिसे satisfied ना किया जा सके जिसे हम हिंदी में अतोषनिय भी कहते हैं या अतृप्य भी कहते हैं जिसे तृप्त ना किया जा सके उसे हम insatiable कहते है unable to be satisfied now the next is inversion inversion का मतलब होता है reversal और या फिर अब transposition भी कहा सकते हो किसी चीज़ का एक sequence या order को बिलकुल से reverse कर देना you can say the act of changing the position or order of something so that it becomes the opposite of what it was before मतलब पहले जो था वो पहले जो था original में जैसा भी था उसका बिलकुल reverse कर देना उसको पलट देना या फिर विपरितता आप बोल सकते हैं now next is invoke it means to call upon, to appeal to example a higher power इसका मतलब होता है to call on someone or to appeal to someone या फिर किसी particular कारे के समर्थन में कोई ऐसा नियम कानून आदी का प्रयोग करना या फिर आप जैसे यहां पे लिखा हुए है to call on तो basically आहवान करना को हम invoke करना कहते हैं now the next is lament it means to feel sorrow for or to mourn basically grief या sorrow हम बोलते हैं जिसे we can even say mourn that means to feel or show sorrow for the death of someone जाद तर death के लिए जो एक feeling शो की जाती है जो बहुत जादा एक शोक वाला जो feeling होता है विलाप आप बोल सकते हैं mourning वाला feeling होता है उसे हम lament बोलते हैं okay शोक मनाना basically now next is locomotion movement इसका मतलब होता है you can say movement और ability to move from one place to another हिंदी में आप बोल सकते हो गती या फिर चलन now next is lucrative इसका मतलब attractive होता है और basically थोड़ा monetary sense में होता है something which is very much profitable profit making, gainful और money making obviously वो बहुत जादा you can say कि attractive होता है तो obviously कब attractive होगा जब वो money making आपको लगे या profit making लगे या it is capable of making a lot of money you can say profitable जिसे हम हिंदी में लाबदायक या लापरद भी कहते हैं तो उन सब चीजों को ऐसे कुछ you know you can say proposals को आप बोल सकते हैं lucrative ones now next is malicious it's a very negative word it means harmful or spiteful तो basically something characterized by malise malise से ये वोड आया है इसका मतलब ही होता है very much hostile या bitter या विद्वेश विद्वेश पुर्ण someone who is very much unkind and cruel or you can say intended to do harm जिससे आपको harm पहुँचे नुकसान पहुँचे जो अपने आपे बहुत hostile है you can say प्रतिरोधी जैसा behavior रखता है bitter है you can say उसे malicious कहते है now next is malleable ये term हमने chemistry बगरा में पढ़ा हुआ है कि कोई भी ऐसा मालो metal है and any type of material which is able to be hammered or pressed into shape जिसे hammer करके shape में लाया जा सकता है जिसे हम moldable कहते है जो अपने आप में बहुत ही soft नरम होता है लचीला होता है जिसे हम shapeable कहते है moldable कहते है ductile word भी आप लोगोंने सुना है तो जब इसे हम figurative sense में कहेंगे तो इसका मतलब होचाएगा capable of being molded or change you can say adaptable भी बोल सकते है या flexible भी बोल सकते है now materialistic materialistic is a term related to money money oriented जो चीजें होती है worldly चीजें होती है या किसी particular person के लिए अगर हम ये adjective यूज़ कर रहे है superficial focus on material possessions अगर हम किसी particular person के लिए यूज़ कर रहे है तो वो ऐसा person होगा who believes that having money and possession is the most important thing in life if कहने का मतलब है कि life में अगर कुछ बहुत जादे important है तो वो सिर्फ money है possessions है क्या कुछ मेरे पास हो सकता है how much more money I can have every time behaving so materialistically basically now here you can see यहाँ पे यह कुछ words थे अब यहाँ पे देखे मैंने क्या लिया हुआ है here is momentous जबी भी कोई हम इतिहास से किया बहुत जादा एतिहासिक रूप से यह historic रूप से कुछ बहुत important चीज़ के बारे में बात करते हैं जिसका बहुत महत्व है significance है जो बहुत एहम है महत्वून है उसे हम momentous कहते हैं basically जो एतिहासिक रूप से बहुत important है historically significant now next you can say novel novel ऐसा term है जो नए चीज़ों के लिए यूस होता है जैसे भी हमने innovative पढ़ा था तो वहां पे भी मैंने आपको novel बताया था क्योंकि innovative का मतलब होता ही है नया और original तो basically वहां पे भी आप novel उसके synonym में पढ़ेते तो novel का मतलब होता है something which is very much new and innovative और अगर आप ऐसे भोलो novel तो वह book आप लोग समझी गए हो some kind of उपन्यास और कथा तो वह भी एक meaning होता है ठीक है nuance nuance का मतलब होता है subtle difference in meaning कहने का मतलब है जो छोटी छोटी बारीकिया होती है जो fine distinctions होते है छोटा छोटा difference या variation होता है उसे हम nuance कहते है now next is null null का मतलब होता है legally void and effective जो लीगल तोर से देखा चाहे तो जो चीज़ा invalid होती है which has no binding force basically जो अशक्त होती है अपने आप में शूने होती है जो particular चीज़ की validity नहीं रही जो invalid है अपने आप में void है ineffective है उसे हम जिसका कोई प्रभाव नहीं है उसे हम null कहते है legal तोर से आप इस चीज़ को याद रखेंगे now next is objectivity judgment based on observation instead of emotion opinions objectivity का मतलब होता है कि वो judgment जो facts पे-based है उन facts पे-based है जो facts basically that rely upon facts and जो किसी personal belief या feelings या you can say emotions या personal opinions से effect नहीं होते हम इसे हिंदी में वस्टू निस्था कहते है या विशेय निस्था कहते है तो basically objectivity का मतलब यह होता है कि ऐसे judgment जो depend करते है facts पे true facts पे and not on personal beliefs और personal feeling और emotions ठीक है अब obsolete obsolete हमने पहले भी पढ़ा हुआ है obsolete का मतलब जो पुराना हो चुका है जो out of date हो चुका है जो outdated है जो old fashion है जो प्रचलन में नहीं है no longer use rare और uncommon जो पुराने ढ़ंका है या फिर basically पुराना है अब प्रचलित है या फिर जो अब use में नहीं रहा which is not in use anymore ऐसी चीज़ों को हम ऐसी मानने ताओ को हम obsolete कहते हैं now next is omnipotent obviously use for God और almighty और deity इश्वर के लिए use किया जाता है यह particular word because इसका meaning ही होता है having unlimited power almighty and all powerful all powerful almighty almighty हम क्यों बूलते हैं God को because all मतलब पूरी तरह से mighty मतलब powerful जो पूरी तरह से powerful है जो supreme है जो सर्व शप्तिमान है उसे हम omnipotent कहते हैं now onset onset का मतलब beginning होता है यह start होता है beginning of something especially something unpleasant कभी-कभी basically आप पुरी चीज़ों का जो शुरुआत होता है उसके लिए जादा तर आप onset word यूज करते हैं जैसे कि मैं आपको बता दू कि जो military attack होते हैं हमले होते हैं आक्रिमन होते हैं वो चीज़ का जब शुरुआत होता है तो onset word का यूज किया जाता है बाकि अगर अगर जेनरली देखो तो इसका मतलब start या beginning होता है जिसे हम प्रारम या आरम भी कहते हैं beginning और early stages early stages of something मतलब कोई चीज शुरू ही है तो उसका जो शुरुआती stages है जा early phase है उसे हम onset कहते हैं now opine to open the express and opinion मतलब अपने opinion को express करना अपनी feelings को हम अपने जो विचार है उनको open तरीके से very frankly और freely वियक्ट करना इस पस्ट रूप से express करना उसका मतलब होता है opine it's a verb it's a verb basically onate onate का मतलब होता है decorate करना या फिर highly decorated या embellished भी हम उसे बोलते हैं embellished भहत ही अच्छा वर्ड है embellished मैं आप लोगों को यहाँ पे mention करके दिखाती हूँ आप देखिएगा यहाँ पे space नहीं है बट यह आप थोड़ा सा देखिए यहाँ पे e-m-b-e-l-l-i-s-h-e-d embellished जब हम decoration से भी थोड़ा सा हटके decorative को थोड़ा और superlative degree में देखते हैं तो embellished वर का यूज़ करते हैं यह ornate का यूज़ करते हैं जिसे बहुत ज़्यादा fancy यह alankrit यह sajila यह saroop भी कहते हैं highly detailed and decorated जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं now next and the last one for the session is oust oust भी एक verb it means to remove a force out of usually a position of office basically कभी भी किसी person को अपने position से, अपने power से अपने job से, you can say अपने place से, या किसी competition से हटने के लिए या पद त्याग कर देने के लिए जब force किया जाता है तो उसे oust कहा जाता है to drive out someone basically expel from a position or a place expel करना मतलब वही होता है overthrow कर देना, outturn कर देना या overturn कर देना basically किसी को बेदखल कर देना forcefully, ठीक है उसका मतलब होता है, out तो I really hope आपको ये सारे words के meaning समझ में आया होगा मैंने अपने तरफ से काफी easy वे मैं आप लोगों को समझाने का कोश्च किया है, हमेशा की तरह हम हमारे अगले session में कुछ और important vocabularies देखेंगे और आप मुझे प्लीज जरूर से बताए कि अभी आपको लोगों की जो मैंने चाहा sessions लिए है vocabulary के ये आप लोगों को कैसा लगा अपना feedback आप लोग जरूर दे अगर आप लोगों को कोई improvement चाहिए तो वो भी आप लोग मुझे जरूर से बताए comment section में इसके लाब अगर आपको किसी particular word में कोई doubt है या फिर आप किसी ओर तर या से कुछ और extra explanation चाहते हैं तो प्लीज वोगों जरूर से बताएं comment section में please students make the session interactive again and again I am basically requesting you all now channel को subscribe जरूर करें and press the bell icon too जिन्होंने अभी तक नहीं किया है हम मिलेंगे मारी अगली class में till then students keep learning keep practicing good night and thank you for watching the session have a great time ahead